Hey guys, welcome back to my YouTube channel. और मैं आशा करता हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। तो फिर गाइस आज हम देखने वाले हैं वायु एवं जल प्रदूषण, है ना, air_and_water_pollution. इससे पहले जो है गाइस ये जो है सेकंड पार्ट है, फर्स्ट पार्ट जो है आप लोग देख लेंगे, उसमें जो है मैंने प्रदूषण और प्रदूषण प्रदूषक के बारे में बता दिया है और जो एयर पॉल्यूशन है गाइस उसके बारे में भी जो अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। तो फिर फर्स्ट पार्ट जो है आप लोग देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। आज हम देखेंगे जल प्रदूषण क्या होता है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को यहाँ पे एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन बता दूँ गाइस, क्या होता है एग्जाम में जो है वायु प्रदूषण और जल प्रदूषण जो है अलग अलग आता है ना। तो फिर इसमें क्या लिखेंगे आप लोग जो है, सबसे पहले तो प्रदूषण के बारे में इंट्रोडक्शन देंगे, फिर प्रदूषक क्या होता है उसके बारे में बताएंगे, और अगर वायु प्रदूषण दिया तो फिर वायु प्रदूषण के बारे में पूरा लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद जल प्रदूषण भी अगर देता है तो फिर प्रदूषण क्या है उसका इंट्रोडक्शन देंगे, फिर प्रदूषक के बारे में लिखेंगे, फिर प्रदूषण के प्रकार वगैरह लिख के जो है जल प्रदूषण क्या होता है उसके बारे में एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो फिर मैंने वायु प्रदूषण बता दिया है, एयर पॉल्यूशन डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, एक बार देख लेना, बार बार मैं बोल रहा हूँ। आज जो है हम जल प्रदूषण देखने वाले हैं। तो फिर चलिए गाइस बिना देरी किए हमारा इस वीडियो जो है स्टार्ट करते हैं। अब देखते हैं गाइस कि water_pollution आखिर होता क्या है। तो सबसे पहला इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं। इंट्रोडक्शन में जो आप वाटर के बारे में जानते हैं वो भी जो है आप अपने शब्दों में जो एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। तो फिर चलिए मैंने क्या लिखा है देखते हैं। जल पर्यावरण का अभिन्न अंग है, जल के बिना जीवन असंभव है। पौधे खनिज लवणों को जो है जल से घुलित अवस्था में ग्रहण करते हैं। हमारी पृथ्वी का लगभग पचहत्तर परसेंट हिस्सा जो है जल से घिरा हुआ है या जलमग्न है, ठीक है। तो फिर आप लोगों को पता ही है गाइस कि पानी के बिना तो कोई भी जीव जो है जीवित नहीं रह सकता है ना। और जो प्लांट्स हैं गाइस वो ज़मीन से जो है खनिज पदार्थों को जो जो है घुली हुई अवस्था में है ना प्राप्त करते हैं जल से, जड़ों के माध्यम से, ठीक है। तो फिर उसके बारे में थोड़ा सा बता देना है कि जल का क्या उपयोग है। अब देखते हैं जल प्रदूषण आखिर किसे कहते हैं ना। जल में विभिन्न प्रकार के खनिज लवण, अकार्बनिक तथा कार्बनिक पदार्थ और गैसें घुली रहती हैं, ठीक है गाइस। जल में जो है कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ होता है, इसके अलावा खनिज लवण भी होता है, प्लस कुछ गैसें भी जो है घुला रहता है, ठीक है। ये सब पदार्थ जल में एक निश्चित मात्रा में जो है होते हैं और इन सभी कंपोनेंट्स की जो मात्रा है गाइस वो जल में जो है एक निश्चित अनुपात में होता है, ठीक है, निश्चित निश्चित मात्रा में होता है। इन पदार्थों की संतुलित मात्रा कम या ज़्यादा हो जाए तो जल प्रदूषित हो जाता है। अब क्या होता है गाइस, ये जो कंपोनेंट्स है कई बार जो है इनकी मात्रा कम हो जाती है और कई बार जो है ज़्यादा हो जाती है, जिसके कारण जो है जल प्रदूषित हो जाती है या हो जाता है तथा जीवों में रोग उत्पन्न करते हैं। और जब इस जल का उपयोग जब मानव करते हैं या फिर कोई भी जीव करते हैं तो फिर उनमें जो है डिजीज़ हो जाता है, ठीक है। तो फिर इस प्रकार से जो है गाइस जल प्रदूषित हो जाता है, ठीक है। तो फिर समझ में आया क्या होता है, जल में जो है विभिन्न प्रकार के कार्बनिक और अकार्बनिक लवण वगैरह पाया जाता है, गैस वगैरह। क्या होता है कई बार इनकी मात्रा में जो है परिवर्तन हो जाता है, जिससे जल प्रदूषित हो जाता है और जिसका प्रभाव जो है मानवों पर या जीवधारियों पर जो है प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो फिर इसे जो है जल प्रदूषण कहते हैं। अब देखते हैं, मैंने छोटा सा और लिखा है, याद रखने के लिए, है ना। जल के गुणों में होने वाले अवांछनीय परिवर्तन जिससे जीवों व मानवों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है तो उसे जो है जल प्रदूषण कहते हैं, water_pollution. ठीक है गाइस, समझ में आ गया। जल के गुणों में कुछ कुछ परिवर्तन हो जाएगा जिसके कारण जब हम मानव या फिर कोई भी जीवधारी उसका उपयोग करेंगे तो फिर डिसीज़ वगैरह उत्पन्न हो जाते हैं। ठीक है, प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है तो फिर इससे भी जो है जल प्रदूषण कहते हैं। ठीक है, तो फिर आई होप water pollution किसे कहते हैं आप लोगों को समझ आया होगा। अब चलिए देखते हैं आगे। अब देखते हैं गाइस कि किस किस कारण जो है जल जो है प्रदूषित होता है ना, किस किस कारण जो है water_pollution होता है वो हम देखते हैं। तो फिर पहला है वाहित मल, जिसे सीवेज भी कहते हैं। ठीक है गाइस, तो फिर सीवेज किसे कहते हैं, जैसे कि हमारे घरों में शौचालय वगैरह बना है तो फिर वहाँ से मल मूत्र जो है निकलते हैं ना, तो फिर उसे सीवेज कहते हैं। उसी प्रकार कारखानों से भी जो है गंदे पानी वगैरह निकलते हैं, उसे सीवेज कहते हैं। तो फिर देखते हैं, घरों से निकलने वाले मल मूत्र, कूड़ा करकट तथा औद्योगिक प्रतिष्ठानों से निकल निकला हुआ वाहित मल नदियों, नालों और समुद्रों में डाल दिए जाते हैं। मूत्र की यूरिया अपघटित होकर अमोनिया बनाती है, जिससे जल जो है प्रदूषित हो जाता है। ठीक है, तो फिर ये एक कारण हो गया, सीवेज के कारण जो है जल प्रदूषित होता है। अब सेकंड कारण देख लेते हैं, घरेलू अपमार्जक। अपमा अपमार्जक यानी कि डिटर्जेंट है ना, जो हम डिटर्जेंट यूज़ करते हैं उसके कारण भी जो है प्रदूषित होता है। कौन प्रदूषित होता है? Water. देखते हैं, घर एवं अन्य स्थानों की सफाई, कपड़े धोने आदि के लिए जो है रासायनिक अपमार्जक पदार्थों का उपयोग किया जाता है, जो जल को जो है प्रदूषित करते हैं। ठीक है, तो फिर अपमार्जक के कारण भी जो है जल प्रदूषित होता है। ये क्या होता है, एल्कोहल वगैरह बना देते हैं ना, अपमार्जक जो है वो जल में मिलकर के एल्कोहल वगैरह बना देते हैं, जिससे जल जो है प्रदूषित हो जाता है। थर्ड देखते हैं गाइस, थर्ड कारण किसके कारण जो है water_pollution होता है, तो फिर कीटनाशक है ना, हम कीटनाशक वगैरह छिड़काव करते हैं खेतों में कीटों को मारने के लिए। तो फिर खेत में जब हम छिड़काव करते हैं गाइस, तो फिर पानी वगैरह भी होता है खेतों में, है ना, तो फिर उस पानी में जो है कीटनाशक मिल जाता है। और जब हम किसी कारणवश जब पानी को हम नदी नालों में बहा देते हैं तो फिर उससे जो है जल प्रदूषित हो जाता है। ठीक है, तो फिर वही यहाँ पर लिखा हुआ है, आप लोग पढ़ लेंगे। और इसके कारण जो है पीलिया, हैज़ा, पेचिस आदि रोग जो है होते हैं। ठीक है, तो फिर कीटनाशक के कारण भी जो है water_pollution होता है। ठीक है, अब देखते हैं गाइस औद्योगिक अपशिष्ट पदार्थ के कारण जल प्रदूषण। ठीक है, जो औद्योग जो कारखाने वगैरह हैं वहाँ से जो जल वगैरह निकलता है गाइस, उसमें जो है कुछ कुछ पदार्थ होते हैं जिसके कारण जो है वो जल में मिल जाते हैं और जल को जो है प्रदूषित कर देते हैं। ठीक है, तो फिर चलिए देखते हैं, विभिन्न कारखानों से निकलने वाला वर्ज्य पदार्थ विभिन्न रसायनों से युक्त होता है। यह वर्ज्य पदार्थ जल के साथ नालियों, नालों आदि से बहकर जो है नदियों, झीलों, जलाशयों में पहुंचता है, जिससे वहाँ का जल प्रदूषित जो है हो जाता है। ठीक है, वर्ज्य पदार्थ के कारण क्लोराइड्स, सल्फेट, नाइट्रेट्स आदि जलीय जीवों को जो है हानि पहुंचाते हैं। ठीक है, तो फिर जो कारखानों से जो जल वगैरह निकलते हैं उसमें क्लोराइड, सल्फेट, नाइट्रेट्स वगैरह होते हैं। ठीक है, जो जलीय जीवों को जो है हानि पहुंचाते हैं। ठीक है, तो फिर इसके कारण भी जो है जल प्रदूषित होता है।
तो फिर अब हमने देख लिया गाइस कि किस किस कारण जो है जल प्रदूषण होता है, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों के मन में अगर कोई ख्याल आता है तो फिर आप लोग जो है लिख सकते हैं, ठीक है, अपने शब्दों में। अब देखते हैं जल प्रदूषण के रूप, है ना, कि जल प्रदूषण किस किस रूप में होता है, तो फिर वो हम देख लेते हैं। जल प्रदूषण को जो है चार श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है, ठीक है गाइस। चलिए देखते हैं सबसे पहला जल का जो है भौतिक प्रदूषण। रूप मतलब क्या समझ रहे हो गाइस, जल में कितने प्रकार के गुण पाया जाता है, उनके गुणों में होने वाले परिवर्तन को जो है हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो फिर जल का देख लेते हैं, जल का जो भौतिक प्रदूषण है वो हम देख लेते हैं, फिजी फिजिकल पॉल्यूशन ऑफ water, ठीक है। तो फिर इस प्रकार के प्रदूषण में जल के स्वरूप में परिवर्तन हो जाता है। स्वरूप यानी कि जो बाह्य फिजिकल जो है ना, बाह्य स्वरूप है उसमें परिवर्तन हो जाता है, ठीक है गाइस। प्रमुख रूप से रंग, गंध, घनत्व, स्वाद, गंदलापन एवं तापीय गुण आदि में जो है परिवर्तन इस प्रदूषण के अंतर्गत आते हैं। फिजिकल यानी क्या समझ रहे हो गाइस, भौतिक है ना, जो बाहर विद्यमान है, तो फिर बाहर हमें क्या दिखता है, उसका कलर दिखता है, सेंट वगैरह है ना, और उसका जो घनत्व है, गंदलापन है, ये सारा कुछ जो उसके भौतिक प्रदूषण में आ जाएगा, ठीक है। तो फिर कलर देख लेते हैं गाइस, जो स, जो स्वच्छ जल रहता है वो तो रंगहीन होता है ना, कलरलेस होता है। तो फिर जल के रंग में परिवर्तन तब तक हानिकारक नहीं होता है जब तक कि इसमें विषाक्त रसायन ना सम्मिलित हो। जल जो है रंगहीन होता है। अब देखिए गाइस, अगर जल में कोई कलर वगैरह पाया जाता है तो फिर समझ जाना कि वो जल जो है वो प्रदूषित हो चुका है, है ना। तो फिर उसके बारे में थोड़ा सा लिख देना कि कलर वगैरह ऐसा ऐसा वैसा करके। अब देखते हैं गंदलापन, है ना। जल में मलिनता प्रमुखतया कोलाइड पदार्थों के कारण सूक्ष्म निलंबित कणों एवं मृदा अपरदन के कारण उत्पन्न होता है। गंदलापन अर्थात गाइस जल में जो है कुछ कुछ निलंबित हो जाते हैं, जैसे मिट्टी के कण, धूल वगैरह के कण जो है उसमें निलंबित हो जाते हैं, फिर उसको जो है गंदलापन कहते हैं, ठीक है। तो फिर ये हो गया हमारा गंदलापन। अब हम देखते हैं गाइस स्वाद, है ना। स्वाद कैसा होता है जल का, स्वादहीन होता है ना, कोई भी स्वाद उसमें नहीं पाया जाता है। अगर टेस्ट उसमें कुछ कुछ आ रहा है तो फिर समझ जाना कि जल जो है प्रदूषित है, ठीक है। तो फिर चलिए देखते हैं, जल जो है स्वादहीन होता है, मिट्टी में यह दुर्गंध स्वाद एवं गंध जो है औद्योगिक बाह्य स्राव के कारण होता है, जिसमें एफ ई, एम एन, मुक्त क्लोरीन, फिनोल्स एवं जलीय एक्टिनोमाइसिटीज जो है पाए जाते हैं। तो फिर इनके कारण जो है गाइस आयरन, एम एन है ना, मैग्नीज और मुक्त क्लोरीन के कारण जो है जल जो है प्रदूषित होता है और इनके कारण जो है इसमें टेस्ट टेस्ट आ जाता है ना, स्वाद जो है इनका बदल जाता है। तो फिर समझ जाना कि जब टेस्ट बदल जाएगा जल का तो फिर जल जो है प्रदूषित हो गया है ना। बहिस्राव मतलब क्या है गाइस, जैसे कि हम कारखाना वगैरह है ना, कारखाना वगैरह, वहाँ से जो जल वगैरह निकलता है उसको जो है हम बाहर में छोड़ देते हैं ना, तो फिर उसको बहिस्राव कहते हैं। अब चलिए देखते हैं आगे।
अब देख लेते हैं गंध, है ना। स्वाद, स्वच्छ जल जो है गंधहीन होता है ना। जल में जो है किसी भी प्रकार का जो है सेंट नहीं पाया जाता है। जल में गंध दो कारकों के कारण होता है। पहला रासायनिक कारक, जैसे कि हाइड्रोजन है, सल्फेट है, सॉरी सल्फाइड है, है ना, सल्फाइड और मुक्त क्लोरीन यानी कि फ्री क्लोरीन, अमोनिया है, फिनॉल्स है, एल्कोहल्स है, है ना। तो भी इनके कारण जो है जल जो है जल में जो है गंध आ जाता है, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा जो है कुछ जैविक कारक जैसे एल्गी, शैवाल, फंगी यानी कि कवक और माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी कि सूक्ष्म जीवों के कारण भी जो है जल में जो है गंध आ जाता है, ठीक है। तो फिर समझ जाना अगर जल गंध है तो फिर वो जो है प्रदूषित हो गया है, ठीक है। अब देखते हैं गाइस जल में रासायनिक प्रदूषण, है ना, यानी कि जल का जो रासायनिक गुण है उसमें कैसे परिवर्तन होता है ना। तो फिर देखते हैं जल में रासायनिक प्रदूषण कार्बनिक एवं अकार्बनिक पदार्थों से होता है, ठीक है। इस किसके कारण? कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों से। अब कौन कौन से कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ हैं वो हम देख लेते हैं। पहला है अम्ल, क्षार, विषैले अकार्बनिक यौगिक, निलंबित अकार्बनिक यौगिक, औद्योगिक व्यर्थ पदार्थ जैसे डीडीटी। तो फिर इनके कारण भी जो है जल प्रदूषित होता है, ठीक है। अब कार्बनिक अकार्बनिक रसायन देख लेते हैं, जैसे प्रोटीन्स, वसा, कार्बोहाइड्रेट आदि की उपस्थिति भी जो है जल को प्रदूषित करता है, ठीक है। तो फिर इनके कारण भी जो है जल प्रदूषित होता है, ठीक है गाइस। चलिए अब देखते हैं जल का कार्यकीय प्रदूषण, है ना, कि ये क्या होता है। जल का कार्यकीय प्रदूषण अनेक रासायनिक एजेंट जैसे क्लोरीन, गंधक, sulphur dioxide, H two S, ketones, phenols, amines, है ना, इसके कारण जो है होता है, ठीक है। तो फिर ये हो गया हमारा जल का कार्यकीय प्रदूषण। अब देखते हैं आगे, फोर्थ देखते हैं जल का जैविक प्रदूषण, है ना। इस प्रकार का जल प्रदूषण रोगजनक बैक्टीरिया, कुछ फंगी, रोगजनक प्रोटोजोआ, वायरस, परजीवी कृमि आदि की उपस्थिति के कारण होता है। जैविक मतलब क्या समझ रहे हो गाइस? जीवों के कारण जो प्रदूषण होगा जल में, है ना, उसको कहेंगे। तो फिर कुछ कुछ बैक्टीरिया, फंगी, एल्गी, प्रोटोजोआ जो है जल में मिल जाते हैं, जिसके कारण भी जो है जल का स्वरूप बदल जाता है और जल जो है प्रदूषित हो जाता है। तो फिर ये हो गया हमारा जल प्रदूषण के स्वरूप। अब देखते हैं गाइस जल प्रदूषकों का मनुष्य पर प्रभाव, है ना। प्रदूषक किसे कहते हैं? तो फिर मैंने एयर पॉल्यूशन जब बताया तब भी जो है आप लोगों को बताया था। प्रदूषक किसे कहते हैं गाइस? जिसके कारण जो है, जैसे कि वायु का हम ले लें तो फिर वायु जिसके कारण प्रदूषित होगा उसको जो है प्रदूषक कहेंगे, है ना। उसी प्रकार जल जिसके कारण प्रदूषित होगा उसको जो है प्रदूषक कहेंगे, ठीक है। तो फिर मैंने यहाँ पर केवल तीन लिया है, इसके अलावा जो है आप जानते हैं तो फिर जो है आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो फिर पहला प्रदूषक है सीसा, और इसका क्या प्रभाव पड़ता है मनुष्यों में वो भी जो है मैंने लिखा है, ठीक है। तो फिर सबसे पहले देखते हैं लेड, है ना, जिसे सीसा भी कहते हैं। तो फिर इसके कारण जो है उल्टी लगता है, भूख कम लगता है और यकृत के जो है क्षति होता है, ठीक है। तो फिर सीसा का ये प्रभाव पड़ता है। अब देखते हैं सेकेंड प्रदूषक क्या है, पारा, जिसे मरकरी भी कहते हैं।
इसके कारण जो है सिर दर्द होता है, रक्तलयन और डायरिया जो है होता है, ठीक है। थर्ड देखते हैं कॉपर प्रदूषक, है ना, इसके कारण जो है विरल ज्वर होता है, उच्च दाब और अचेत दशा जो है होता है, ठीक है। तो फिर ये हो गया हमारा जल प्रदूषकों का मनुष्यों पर प्रभाव। इसके अलावा भी जो है अगर आप जानते हैं तो फिर लिख सकते हैं, ठीक है गाइस। अब देखते हैं guys control of water pollution, यानी कि जल प्रदूषण को जो है किस प्रकार से कम किया जा सकता है ना। तो फिर पहला देखते हैं जल प्रदूषण का जो रोकथाम है वो हम निम्नलिखित प्रकार से कर सकते हैं। तो फिर पहला देखते हैं, सामान्य जनता को प्रदूषण से होने वाली हानियों एवं उससे बचाव से अवगत कराना चाहिए। अब देखिए गाइस, जल प्रदूषण हो रहा है लेकिन गांव में अधिकतर क्या होता है, लोग जो है नहीं जानते हैं ना कि किसके कारण जो है जल प्रदूषण होता है। जल प्रदूषण क्या होता है ये भी वो लोग नहीं समझते हैं ना। तो फिर इनके बारे में जो है उनको बताना है और इससे क्या-क्या हानि हो गया है ना, जल प्रदूषण से क्या-क्या हानि हो सकता है या होगा, उसके बारे में जो है अवगत कराना है, ताकि जो है लोग उसके बारे में जागरूक हो और जल को जो है प्रदूषित ना करें, ठीक है। तो फिर सबसे पहला काम तो जो है लोगों को जागरूक करना है। सेकंड है गाइस, शहर की गंदगी को समाप्त करने के पश्चात ही जल उपयोग के लिए जो है छोड़ना चाहिए, ठीक है। थर्ड देखते हैं, जल संसाधनों का नियमित सर्वेक्षण करना चाहिए। जल संसाधनों यानी कि जहाँ पर जल वगैरह होता है, जैसे कि टंकी वगैरह है, तो फिर उनका जो है हफ्ता दो हफ्ते में सर्वेक्षण करना चाहिए ताकि वहाँ पर सफाई वगैरह है कि नहीं, है ना। अगला देखते हैं गाइस, जल संसाधनों में मनुष्यों एवं जानवरों के नहाने पर जो है प्रतिबंध होना चाहिए। ये ट बन गया है गाइस मेरे से, ये ह है, ठीक है। तो फिर जल, जहाँ पर जल संसाधन है जैसे नदी तालाब, वहाँ पर जो है लोगों को नहीं नहाना चाहिए। उसके अलावा जो जानवर वगैरह है गाइस उनको भी जो है नहीं नहीं नहलाना चाहिए, है ना, उस पर जो है प्रतिबंध लगाना चाहिए, जिससे जो है जल प्रदूषित नहीं होगा। सेकंड देखते हैं, गाँव में शौचालय की पर्याप्त व्यवस्था जो है होनी चाहिए। अब गाँव में शौचालय बन गया है गाइस, क्योंकि मैं गाँव में रहता हूँ तो फिर मैं जानता हूँ अब सभी लोग जो है शौचालय का उपयोग करते हैं, है ना। फिर है मल निकास का उचित जो है प्रबंधन होना चाहिए। जो मल वगैरह है जैसे कि शौचालय वगैरह बने हैं तो फिर उसके मल को जो है उचित स्थान पर जो है उसका निकास करना चाहिए, ठीक है। तो फिर ये सारा कुछ है गाइस जिससे जो है हम जल को प्रदूषित होने से जो है बचा सकते हैं, ठीक है। तो फिर गाइस I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल हुआ होगा। अगर हुआ है तो फिर प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, दोस्तों में भी शेयर करेंगे ताकि उनका ही फायदा हो। चलिए सब्सक्राइब मत ही करना, सब्सक्राइबर तो मेरा कंप्लीट हो ही गया है। चैनल को मतलब लाइक कर देना वीडियो को और कमेंट वगैरह भी कर देना ताकि आप लोग कैसा लगा वो मैं जान पाऊँ, है ना। आप लोगों को समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है ये मैं जानना चाहता हूँ, ताकि अगर मेरे समझाने में कुछ प्रॉब्लम है तो फिर मैं उसमें सुधार करूँ, है ना, ताकि आप लोगों का हेल्प हो सके। और thank you guys मेरे वीडियो को वॉच करने के लिए। और इसका फर्स्ट पार्ट जो है गाइस आप लोग देख लेना, मैंने उसके उसमें जो है प्रदूषण क्या है उसके बारे में अच्छे से एक्सप्लेन किया है, प्लस Air Pollution क्या है वो मैंने सारा कुछ जो है एक्सप्लेन कर दिया है। तो फिर thank you guys मेरे वीडियो को वॉच करने के लिए।